Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम बात करेंगे safdarjung tomb के बारे में। safdarjung tomb दिखने में हुमायूं tomb की तरह है। इसमें पाइन के ट्रीज लगे हुए हैं और इसी के कैंपस के अंदर एक मदरसा भी है और एक लाइब्रेरी भी है। इसके ईस्ट डायरेक्शन में एंट्रेंस गेट बना हुआ है। इस tomb के ठीक सामने फाउंटेन लगे हुए हैं और इसके दोनों तरफ पाइन के ट्रीज बिल्कुल सिमेट्री में लगे हुए हैं, जो कि बहुत खूबसूरत लगते हैं। ये tomb में ऊपर तक जाने के लिए सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, जो कि इसके चारों तरफ बनी हुई हैं। आप किसी भी सीढ़ियों से ऊपर जा सकते हैं। इस tomb का ज़्यादातर हिस्सा लाल बलुआ पत्थर से बना हुआ है। ये इमारत मुग़ल वास्तुकला पर आधारित है। इसका मेन tomb संगमरमर का बना हुआ है। इस मकबरे को नवाब शुजाउद्दौला ने 1754 में बनवाया था। ये मकबरा safdarjung की याद में बनवाया गया। safdarjung मुग़ल बादशाह मोहम्मद शाह के कुशल प्राइम मिनिस्टर थे। ये tomb साउथ दिल्ली में श्री अरविंदो मार्ग पर है। इस जगह की एंट्री फीस मात्र 25 रुपये पर पर्सन है। यहाँ पर टूरिस्ट की अमाउंट बहुत ज़्यादा नहीं है, इसीलिए यहाँ पे मेंटेनेंस भी बहुत अच्छी तरह से नहीं किया गया है। यहाँ से सबसे नज़दीकी metro station Jorbagh metro station है। यहाँ पर पार्किंग बिल्कुल फ्री है, क्योंकि यहाँ पर टूरिस्ट बहुत कम आते हैं और यहाँ की एंट्री फ़ी भी बहुत कम है। इस वजह से इस बात का असर यहाँ की साफ़ सफाई और यहाँ के मेंटेनेंस पर भी दिखता है। ये जगह हुमायूं tomb से काफ़ी छोटी है, लेकिन फिर भी अच्छी है। यहाँ का विजिटिंग टाइम सुबह के 6 बजे से रात के 9 बजे तक है और यहाँ पर लाइट की भी व्यवस्था है। इस tomb के चारों तरफ से एंट्रेंस है, चारों तरफ से जीना है जिससे ऊपर जाया जा सकता है और इसके चारों तरफ 4 झीलें हैं जो कि 4 इमारतों तक जाती हैं। पहली इमारत इसका एंट्रेंस गेट है जो कि ईस्ट में है। इसके 3 तरफ मोती महल, जंगली महल और बादशाह पसंद नाम की इमारत है। अब आप इस वीडियो में कब्र के चारों तरफ के हिस्से को देख सकते हैं। आप इस वीडियो में देख पाएंगे कि इसमें अंदर किस तरह की नक्काशी की हुई है और हर तरह का जो एंट्री गेट है उसके हर तरफ सामने किस तरह की झील है, वो जाकर किस तरह से इमारत पर ख़त्म होती है।
इस मकबरे के दोनों तरफ बड़े बड़े पार्क हैं जिनको मुग़ल गार्डन कहा जाता है। इस इमारत में 4 मीनारें भी बनी हुई हैं। कुछ लोगों का मानना है कि पास में लोधी गार्डन है जहाँ पे एंट्री भी फ्री है, वो जगह ज़्यादा अच्छी है। लेकिन एक बार जाने के लिए ये जगह भी अच्छी है। यहाँ पे फ़ोटोग्राफी भी आप आसानी से कर सकते हैं और क्योंकि यहाँ पे टूरिस्ट बहुत कम है इसलिए ये जगह पीसफुल भी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस की अपडेट आपको सही समय से मिल सके इसलिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।